हेलो फ्रेंड्स, सर्दियों की खास बात यही है कि मार्केट में एकदम हरी भरी सब्जियाँ, पत्तेदार सब्जियाँ दिखने लगती है, जिनमें से ये बथुआ भी है। तो इसकी हम या तो भाजी बनाकर खाते हैं या फिर साग बनाकर खाते हैं। बहुत ही प्रोटीन वाली सब्जी है, लेकिन हम बड़े तो इसकी भाजी या इसकी सब्जी बनाकर खा लेते हैं, लेकिन बच्चे इसे खाना पसंद नहीं करते हैं। तो हम माओ को लगता है ना कि कौन सी ऐसी रेसिपी बनाए जिससे हमारे बच्चे ये हरे पत्तेदार प्रोटीन से भरे हुए सब्जी भी हमारे बच्चे खा ले और उन्हें पता भी ना चले। फ्रेंड्स, मैं हूँ झुनी सिंह और मेरी कुकिंग चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो यहाँ पर हमने सबसे पहले बथुए को अच्छे से साफ कर लिए हैं, उसके डंठल निकाल दिए हैं और सिर्फ पत्ते का ही हम इसमें इस्तेमाल करेंगे। बथुए को साफ करने के बाद हम इसे बड़े से बर्तन में पानी लेंगे और अच्छे से धो लेंगे, क्योंकि इसमें बहुत सारी मिट्टी लगे रहते हैं। तो हमें इसे धोना बहुत ज़रूरी है और अच्छे से धोना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारी जो रेसिपी बने वो ख़राब ना हो। और इसे हम इस तरह से काट लेंगे। आप इसे महीन काटिए या फिर जैसे भी काट सकते हैं, आप इसे ऐसे भी पका सकते हैं। तो यहाँ पर हमने सारे बथुए को अच्छे से काट लिए हैं। काटने के बाद एक कढ़ाई में हम इसे डाल देंगे। हम इसमें पानी नहीं डालेंगे, बस इसे ऐसे ही हमें पकाना है, क्योंकि बथुआ अपनी पानी छोड़ेगी। तो हम थोड़े से नमक डालकर आठ से दस मिनट के लिए ढककर पकाएँगे, जिससे हमारी बथुआ जो है ना वो अच्छे से पक जाए। यहाँ पर हमने इसमें पानी नहीं डाले हैं, क्योंकि हमें पानी की कोई ज़रूरत नहीं है, ये ऐसे ही पक जाएगी। बस इसे आप लो आंच पर पका दीजिए और इसे पकने के बाद हम इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। ये बहुत अच्छे से पक चुकी है। तो अब हम लेंगे पाँच से छः ये लहसुन के कलियाँ, दो हरी मिर्च और एक इंच अदरक के टुकड़े। अब हम एक मिक्सी के जार लेंगे, उसमें ये लहसुन, अदरक और हरी मिर्च को इस तरह से तोड़ के डाल देंगे और पहले हमें इसे दरदरे ही पीस लेनी है। ये देखिए, हमने यहाँ पर इसे दरदरा पीस लिए हैं। अब हम इसमें ये पकी हुई बथुए को डाल देंगे और इसकी हम एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। यहाँ पर हम थोड़े से भी पानी इसमें नहीं डालेंगे। अगर आपको ज़रूरत पड़े तो थोड़े से पानी एक दो चम्मच डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमने इसकी फ़ाइन पेस्ट बना ली है, ये देखिए आप देख सकते हैं। तो इसकी अब हम पराठे बनाएंगे। तो इसके लिए हम ये दो कटोरी गेहूं का आटा लिए हैं। ये बहुत ही हेल्दी पराठा है, तो इसे हम गेहूं के आटे में ही बनाएंगे। और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे पाँच चम्मच रेगुलर चम्मच होती है ना, उसी से जो हम घर में डेली यूज़ करते हैं, उसी से हमने पाँच चम्मच इसमें बेसन डाले, जिससे हमारे पराठे एकदम क्रिस्पी बनेगी। और आधा चम्मच अजवाइन हाथों से क्रश करके इसमें डाल दिए हैं और आधा चम्मच ही मंगरेला। और इसमें हम डाले हैं थोड़े से हींग और स्वाद अनुसार नमक। नमक हमें ध्यान देनी है, क्योंकि हमने साग में भी थोड़ी सी नमक डाले हैं, तो इस बात का आपको ध्यान देते हुए नमक डालनी है इसमें। और ये जो हमने पेस्ट बना कर रखे थे ये बथुए वाली, वो भी हम इसमें डाल देंगे। और थोड़े से जार में लगी हुई थी तो हमने दो चम्मच पानी इसमें डालकर और जार को अच्छे से साफ करके इसमें डाल दिए हैं। और अच्छे से हाथों से इस तरह से मसलते हुए हम पराठे को और भी क्रिस्पी बनाने के लिए इसमें हमने दो चम्मच मस्टर्ड ऑयल डाले हैं। आप कोई भी कुकिंग ऑयल इसमें डाल सकते हैं, जैसे कि आप रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं और घी भी डाल सकते हैं। अब यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि मैंने इसमें घी क्यों नहीं डाले या फिर रिफाइंड ऑयल क्यों नहीं डाले मोइन के लिए, लेकिन जो सरसों का तेल होता है ना, ये हमारे बच्चे या फिर किसी के लिए नुकसान नहीं पहुंचाता है, तो मैं ज़्यादातर सरसों का तेल ही यूज़ करती हूँ, ज़्यादा इस्तेमाल करती हूँ। तो यहाँ पर हमने सॉफ्ट डो बनाकर तैयार कर लिए हैं और इसके ऊपर से थोड़े से ऑयल लगाकर इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे, जिससे हमारे पराठे और भी बढ़िया बने। और एक बड़े से लोई लेंगे, ये देखिए इस तरह से, और हाथों में इस तरह से घुमाते हुए हम इसकी गोल शेप दे देंगे। हमें इसकी लोई थोड़ी सी रोटी से बड़ी लेनी है, जिससे हमारे पराठे जो है ना बहुत बढ़िया बने। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आप लोग को याद दिलाना भूल ही गई, अगर आप लोग को मेरी रेसिपी पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और जिन लोगों ने, मेरी भाई बहनों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए हैं, उन्हें मैं दिल से धन्यवाद देती हूँ। अब यहाँ पर हमने जो लोई बनाए थे उसमें थोड़े से परथन लगाएंगे और इस तरह से रोटी की तरह बेल लेंगे। रोटी से थोड़ी सी मोटी है और इसके बीच में इस तरह से घी लगाएंगे और इस तरह से चुन्नी बनाकर इसके हम फिर से गोल शेप में पराठे बना लेंगे। आप इसकी पराठे किसी भी शेप में बना सकते हैं, जिस तरह से बनाइएगा बहुत ही टेस्टी बनेगी और healthy तो है ही। फ्रेंड्स, यकीन मानिए, जब भी मेरे घर ये पत्तेदार वाली सब्जियां आती है ना, तो मेरे बच्चे नहीं खाते थे, उन्हें पसंद नहीं आती थी, ना सब्जी पसंद आती थी ना उसकी साग, कोई भी चीज़ वो खाना पसंद नहीं करते थे। लेकिन जब से मैं इस तरह से पराठे बनाकर उन्हें देने लगी, बच्चे भी खुश और मैं भी खुश। यहाँ पर हमने सारे पराठे को इसी तरह से बना लेनी है। पराठे तो हमने बना लिए, अब इसे पकाना भी ज़रूरी है। तो इसके लिए हम गैस पर रखेंगे तवा और तवा को हम पहले गरम कर लेंगे, यानी कि आंच को हमें मीडियम रखनी है और तवा को अच्छे से गरम करके और ये हम जो पराठे बनाए हैं वो हम इसमें डाल देंगे और इसे मीडियम आंच पर अच्छे से पहले सेक लेंगे। हमारे पराठे दोनों तरफ से बढ़िया से थोड़े पक जाने चाहिए, अच्छे से सिक जानी चाहिए, तब हम इसमें डालेंगे घी। आप इसे रिफाइंड ऑयल से भी बना सकते हैं या फिर आप इसे बिना घी बिना रिफाइंड ऑयल से भी अच्छे से बना सकते हैं। इसकी चपाती बहुत ही बढ़िया बनती है। तो फ्रेंड्स, देख सकते हैं कि हमारे पराठे बहुत ही बढ़िया से फूल चुके हैं। ये देखिए, तो मैं इसे इस तरह से पलटन से दबाते हुए पका रही हूँ ताकि ये अंदर तक बढ़िया से पक जाए। देख सकते हैं कितनी बढ़िया और कितनी क्रिस्पी बनी है।
इसी तरह से करते हुए हम सारे पराठे को पका लेंगे। आप इसे चाय के साथ या फिर आप इसे दही के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगती है खाने में। इसी तरह से करते हुए हम सारे पराठे बना लेंगे। तो पहले हमें दोनों साइड से अच्छे से तो इसे पका लेनी है थोड़ी देर, और जब ये थोड़ी देर दोनों तरफ़ से पक जाए ना, तब हम इसमें रिफाइन या फिर घी डाल सकते हैं और तब हम इसे क्रिस्पी बनाएँगे। देखिए कितनी बढ़िया हमारी पराठे बनकर तैयार हो रही है। पहले दोनों तरफ़ से अच्छे से पका लेंगे और पलटन से इस तरह से दबाते हुए पकाएँगे ना तो ये अच्छे से फूल जाएँगे और इसमें हम घी लगाएँगे। घी लगाकर दोनों तरफ़ से बढ़िया से एकदम पकाकर क्रिस्पी कर लेंगे। ये इतनी बढ़िया बनती है ना कि आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। मैं तो इस पराठे के साथ एक हेल्दी सी चटनी भी बनाई हूँ, जिसकी रेसिपी मैं आप लोग के साथ बहुत बार शेयर कर चुकी हूँ। तो आप अपनी राय ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये पराठे वाली रेसिपी कैसी लगी। अगर वीडियो अगर पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मुझे सपोर्ट कीजिए, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितनी बढ़िया पराठे बनकर तैयार हो चुकी है। फ्रेंड्स, यकीन मानिए, आपके बच्चे एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, बल्कि चार पराठे मांग मांग कर खाएँगे। उनका पेट तो भर जाएगा, लेकिन उनका मन नहीं भरेगा। इतनी टेस्टी पराठे बनते हैं ना कि आपको पराठे के साथ साथ ये जो चटनी है ना, वो भी बहुत ही टेस्टी है और हेल्दी भी है, क्योंकि हमने इसे बादाम से बनाए हैं। बहुत ही टेस्टी चटनी है। फ्रेंड्स, आपके कमेंट का मैं इंतज़ार करती हूँ, तो अपने प्यारे प्यारे से कमेंट मेरे सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। वीडियो अगर पसंद तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में इसे शेयर कीजिएगा। मुझे सपोर्ट करने के लिए वीडियो को फुल वॉच करें और बेल आइकन की घंटी को ज़रूर प्रेस कर दें। इससे क्या होगा कि जब भी मैं वीडियो डालूँगी उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाएगी। तो फिर मिलती हूँ एक नई, एक अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।